Doli Armaanon Ki.
चल।
शशि, ये हुआ क्या है?
कुछ नहीं, वो Samrat नाराज है बहू से, जिला ने कमरे से निकाल दिया है।
अब ये सब क्या नया तमाशा शुरू कर दिया Samrat ने? अब बहू के साथ भी ये सब कुछ हम देखते हैं।
अरे नहीं नहीं, जान दो, रहने दो, सवेरे तक अपने आप दिमाग ठंडा हो जाए। हाँ,
तो रात भर बहू क्या बाहर रहेगी? हाँ,
अब क्या करें?
अरे सोएगी कहाँ?
अब गेस्ट रूम की सफाई करनी पड़ेगी। रुको, हम कर देते हैं।
नहीं माँ जी, गेस्ट रूम में गेस्ट रहते हैं और हम इस घर के सदस्य हैं, हम नहीं सोएंगे वहां।
हाँ वो तो है। ऐसा करो बहू, तुम ना हमारे कमरे में सो जाओ, हम तो यहीं कहीं सो जाएंगे। क्यों जी, सही कह रहे हैं ना हम?
नहीं माँ जी, हम यहाँ सो जाएंगे, आप लोग आराम से अंदर सोइए।
एक काम करो बहू, तुम शशि के साथ अंदर जाकर सो जाओ, मैं यहीं पर आराम कर लूंगा। जाओ।
नहीं पापा, कैसी बात कर रहे हैं आप? आप आराम से अंदर सोइए, हमें कोई तकलीफ नहीं है, हम यहाँ सो जाएंगे।
चलो बहू, तुम इतनी जिद कर रही हो तो ठीक है, तुम आराम करो। हाँ चलो जी, बहू को सोने दो। आई, चल सो जाओ। अब तुम कितना भी संभल कर चल ले उर्मी, गिरना तुम्हारा तय है। हम तुम्हारे लाने गड्ढा भी खोदेंगी और मरहम भी लगाएंगी, लेकिन अपने बेटे को तुम्हारे चंगुल में फंसने नहीं देंगी। हाँ।
ओह गॉश दीदी, you so lucky. आपको तो राजकुमारियों की तरह ट्रीटमेंट मिल रहा है। वो बिल्कुल वैसे पति हैं जैसा हम सोचा करते थे।
एक बात कहें, तुम बहुत नसीब वाली हो जो तुमको Samrat जी जैसा पति मिल रहा है।
बता देते दीदी, हमारे लिए भी ऐसा ही ससुराल ढूंढना जहाँ पर हमें भी राजकुमारी की तरह रखे, नहाने के लिए दूध छूत भी भेजे।
अब सब कुछ हमारी उर्मी करेगी या आपके दामाद भी कुछ करेंगे?
अरे करेंगे ना, वो भी करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? हमारे सारे सपने जो हमने देखे वो जरूर पूरा कर।
क्या कॉन्फिडेंस है, है ना? सारे सपने पूरे करेंगे अभी से।
इतने सपने मत देखा करो उर्मी बेटा, जो टूटते हैं ना तो बहुत तकलीफ होती है। और ये जरूरी तो नहीं कि हमेशा मर्द वही करे जो औरत चाहती है।
हेलो, एक्सक्यूज मी, क्या कर रही हैं आप यहाँ पर? दरवाजा खुला देखा, घुस गए अंदर। मना किया था ना आपको कमरे में आने के लिए।
ये घर बेशक आपका होगा, लेकिन ये कमरा हमारा भी है।
कहाँ रख दिया है हमने गम? यही तो रखा था हमने, अब हम चिपकाएंगे कैसे?
अरे अन्नू, तुमने हमारी फिल्म की मैगजीन देखी है क्या? हमने बाहर ही रखी थी।
वो वहीं टेबल पर है।
अब पता है बड़ी चटपटी खबर छपी है। <laughs> मिल गई। जी क्या अन्नू, ये तुम्हारी करतूत है ना? हाँ?
क्या हुआ बुआ?
अरे ये फोटो।
आप फोटो का क्या करेंगी? आपको तो सिर्फ खबरें पढ़नी है ना, तो हमने यूज कर लिए।
चुप, बिल्कुल चुप हो जा। ये सब क्या है? हाँ, अरे कोई देसी सलून खोलना है क्या? ये क्या कर रही है?
नहीं नहीं, हम ना अपने सारे चहेते सितारों को एक साथ इकट्ठा करके रख रहे ताकि हमारा जब मन करे हम उन्हें देख सके।
पगला गई है, बिल्कुल पगला गई है। अरे इसके लिए इतनी मेहनत करने की क्या जरूरत है? हाँ, अरे इन सबको तो तुम इकट्ठा देख सकती हो, नाचते गाते हुए, परफॉर्मेंस करते हुए स्टेज पर।
लेकिन कब, कहाँ, कैसे?
लक्स कोजी जी सिने अवार्ड्स 2014 में। पता है अन्नू, ये दुनिया का सबसे बड़ा व्यूअर्स चॉइस अवार्ड है और ये आएगा 23 फरवरी को रात 8 बजे रविवार ZEE TV पे, <laughs> जहां होंगे हमारे बॉलीवुड के कई सितारे।
कौन? शाहरुख खान।
अरे रोमांस के बादशाह, और हाँ अक्षय कुमार, रणवीर और वो यो यो हनी सिंह, हाँ अभिषेक बच्चन, रितेश देशमुख, अली जाफर और दीपिका।
बड़ा मजा आएगा उनको देखने में। पर सब एक साथ ही होंगे ना?
हाँ सब होंगे और हम सब मिलकर बैठकर देखेंगे ZEE TV पे।
अच्छा, मैं ना अपनी सारी फ्रेंड्स को भी बता देती हूँ। हाँ,
जी तो तू बता ही देगी, लेकिन हम इसका क्या करें, खबर कैसे पढ़ेंगे हैं?
थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए ना प्लीज।
अच्छा तो अन्नू आपको भी एडजस्ट करना पड़ेगा प्लीज। यहाँ आपको हमारी गीली वाली किस्सी लेनी पड़ेगी।
नहीं बुआ जी।
कुछ भी याद नहीं रहता है आपको, सब हमें याद दिलाना पड़ता है। दवाई क्यों नहीं ली? लीजिए, और नाश्ता थोड़ी देर बाद कीजिएगा, कम से कम आधा घंटे बाद है। सुनिए, इस वक्त ना Samrat से बात करना ठीक नहीं है। अपना व्यवहार ऐसा रखिएगा जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। भूल जाइए जो कल हुआ है, वरना कहीं कुछ ऐसा ना हो जाए कि बात बढ़ जाए।
क्या बात है, वेरी गुड। पालना वालना आ गया हमारी छोटी मैडम के लिए। पालना आ गया आपके लिए।
जे पाला हमारी गुड़िया रानी के लिए है। सुंदर है ना देवर जी? वैसे हम सोच रहे थे जे पालना अगर थोड़ा और बड़ा होता ना तो हम माँ बेटी इसी में झूलते।
वैसे इतना छोटा भी नहीं है, इसी पे चढ़ जाइए आप। और दिवाकर भैया है ना आपको झूला देने के लिए।
हटो, अब हरदम मजाक करते रहते हो।
हम तुम्हारे चाचू हैं, हमें तो पहचानो। चाचू बोलो, चाचू चाचू। मन तेरा ये मंदिरा क्या है? ये पालना बनाने वाली कंपनी का नाम है?
जे सुंदर सा नाम किसी कंपनी का नहीं, हमारी बिटिया रानी का है। अच्छा है ना?
अच्छा है नाम। आपने इस बच्चे का नाम तक रख दिया, मुझे खबर तक नहीं की। सही है, देख रहा हूं मैं आजकल इस घर में बहुत कुछ ऐसा होने लगा जिसकी खबर मुझ तक नहीं पहुंचती है। खैर जो भी है, नाम रखा किसने है? अपने यहाँ तो बुआ ही रखती है, जहां तक मुझे पता है पालना वालना बुआ ही लाती है।
हाँ, बुआ ने तो नाम रखा है और जे पाला भी बुआ ही लेकर आई है। बुआ ने तो नाम रखा है और जे पाला भी बुआ ही लेकर आई है।
बुआ।
कहाँ कहेंगे हम घर वालों को, कहाँ से आए जे पालना?
कह देना किसी रिश्ते की बुआ ने भेजा है।
हाँ सही कह रही है जे, बुआ ही तो लाई थी पालना और नाम भी बुआ ने रखा था, है? <laughs> एक कल रश्मि आई थी ना, बाकी के लोग वही लाई थी पालना, और नाम भी उसी ने रखा था मुन्नी रानी का, मंदिरा। तो मंदिरा। हाँ
हाँ हाँ माँ जी, हम भी तो यही कह रहे थे। रश्मि, देखो देवर जी, रश्मि भले ममेरी बुआ है पर बुआ तो है ना। और अच्छा हुआ, नहीं तो हमारी गुड़िया रानी के लिए पालना भी नहीं आता। जब ये बड़े होने पर हमसे पूछती कि मम्मी हमारे लिए पालना क्यों नहीं आया, तो हम क्या जवाब देते देवर जी? बोलो। कितने प्यार से पालना लेकर आई थी ना रश्मि।
हाँ। इसीलिए तो आई थी रश्मि और बाकी के लोग उस दिन, हाँ इसीलिए।
हाँ।
तुम तो नीचे भी नहीं उतरे। हाँ।
ये बुआ के नाम पे इतना टेंशन क्यों आ गया सबके चेहरे पर? और Samrat जी को गुस्सा, और फिर रश्मि भाभी ने कब पालना दे दिया?
चारों जुग प्रताप तुम्हारा है, प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन।
त्रिशा दीदी, ओह दीदी क्या जबरदस्त सरप्राइज दिया है आपने, खास हालत है।
सरप्राइज ही तो देना चाहती थी मेरी छुटकी। कैसी है?
मस्त, आप कैसे हो?
बिल्कुल ठीक।
त्रिशा,
दादी नमस्ते। नमस्ते मौसी।
बस बस, खुश रहो।
बुआ नमस्ते।
जीती रहो, जीती रहो।
भाभी
कब आई तुम त्रिशा?
बस अभी आपके सामने ही आई हूँ।
एक पल के लिए तो चकरा गए थे हम कि तुम कहां से प्रकट हो गई। बताया क्यों नहीं कि तुम आ रही हो?
मौसी आने वाली थी ये तो पता था, लेकिन कब आने वाली हूँ ये नहीं पता था। और अगर बता देती तो सरप्राइज कैसे देती आपको? आप चक्कर में कैसे आती? हाँ। <laughs>
तेरी मौसी को चक्कर में डालने की उम्र नहीं है मोड़ी। मोड़े क्या मर गए हैं संसार में? हाँ
क्या बुआ आते ही शुरू हो गई।
तो और क्या करूं? और ये अच्छा खेल मिल गया है भाई तुम आजकल के बच्चों को। अरे सरप्राइज के नाम पर दंग कर देते हो। हाँ
लेकिन बुआ इसी का तो मजा है, दंग चेहरे देखने का। आप सबके चेहरे देखो, बड़ा मजा आ रहा है मुझे तो।
अरे मोड़ी, ऐसे में तो प्राण हलक में अटक जाए, सांस का दरवाजा बंद हो जाए।
<laughs>
किसी कमजोर दिल वाले के साथ ऐसा मजाक मत करना पगली।
अगर ऐसा हो गया ना दादी, तो फूंक मारकर सांस का दरवाजा खोल दूंगी। <laughs>
अच्छा दीदी ये बताओ, आपका पुलिस में सिलेक्शन हो गया?
हो गया, और नेक्स्ट वीक से ट्रेनिंग भी शुरू हो रही है मेरी।
अरे वाह,
ये तो बहुत ही अच्छी बात है, मुबारक हो बेटा।
Thank you बुआ।
बहुत बहुत बधाई हो बेटा।
Thank you मौसी।
तो इसका मतलब अब आप यहीं रहोगे हमारे साथ? ये
नहीं रहूंगी, हॉस्टल में ही रहना पड़ेगा ट्रेनिंग की वजह से।
और ऐसा।
अरे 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 बस, सारी बातें क्या यहीं खड़े खड़े करोगे? कुछ बात के लिए भी छोड़ दो। <laughs> त्रिशा बेटा तुम जल्दी से हाथ मुंह धो लो, हम तुम्हारे लिए नाश्ता लगाते हैं।
हाँ मौसी, घर का नाश्ता।
चलो चलो,
हॉस्टल का खाना खा खा के।
बहू, हम तुम्हें फंदे डाल के दे रहे हैं, सीधा उल्टा सीधा उल्टा ही मत बुनना, डिजाइन डालना सीखो, अच्छा लगेगा।
अरे माँ जी, आपके होते हुए हम अपने दिमाग को टेंशन क्यों दे उल्टे सीधे का? बुन लेते, क्या यही कम है? और वैसे भी सारा काम अगर हम ही सीख जाए तो आपके लाने तो कोई काम बचेगा ही नहीं। तो आप क्या करोगी? आप बैठे बैठे तो मक्खी नहीं मारोगी, तो आपके लिए भी कोई काम चाहिए ना।
अच्छा,
इसलिए स्वेटर में डिजाइन आप ही डाल दीजिएगा।
बहुत सोचने लगी हो तुम अपनी सास के बारे में।
<laughs>
माँ जी खाना तैयार है, जब आप कहेंगी तब लगा देंगे।
ठीक है बहू, आओ थोड़ा दम तो ले लो, आओ बैठो हमारे साथ।
जी। माँ जी आपसे एक बात पूछे, आप बुरा तो नहीं मानेंगी?
हाँ पूछो।
माँ जी रश्मि भाभी तो अपने साथ कोई पालना लाई ही नहीं थी, फिर आपने Samrat जी से झूठ क्यों बोला कि वो पालना रश्मि भाभी लेकर आई है?
अब बताइए माँ जी, बताइए ना। हम तो आपको पहले से कह रहे थे कि ये सब में हमें मत डालिए। अभी आप ही बोल दीजिए, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कैसे कहाँ कहे।
तुम थोड़ी देर शांत नहीं रह सकती हो का? कुछ भी बोले जाती हो। और हम तुम्हें तकलीफ में कहाँ डालेंगे?
अरे बच्ची तो हमारी है ना, और ये पालना तो हमारी बच्ची के लिए आया ना।
तुम चुप रहो बहू। हाँ सही बात है बहू, पालना रश्मि नहीं लेके आई थी। कहा है कि हमारे घर में रिवाज है कि पालना बुआ लेके आती है। अब इन बेचारी की तो बुआ है नहीं, तो कहा इन्हें पालना नहीं मिलेगा? सोचो जब ये बड़ी होंगी तो कहा सोचेंगी कि हमारी बुआ नहीं थी तो हमें पालना ही नहीं मिला, हम पालने में सोए नहीं। है, अब बच्ची है तो बच्ची को बच्चे का हक तो मिलना चाहिए ना, क्यों सही कह रहे हैं ना? और Samrat को कौन समझाएगा, उसके सवालों का कौन जवाब देगा? इसीलिए मजबूरी में अपनी नन्ही सी पोती के लाने ना हमने जो झूठ बोल दिया कि रश्मि पालना लेके आई थी।
माँ जी झूठ चाहे किसी भी कारण से बोला गया हो, लेकिन झूठ झूठ ही कहलाता है।